Hello and welcome friends, इस क्लास में हम जानने वाले हैं DoS से रिलेटेड तीन टेक्निक्स के बारे में। पहला है सिंक फ्लड, मतलब फ्लड अटैक्स जो है वो किस तरह से काम करता है। दूसरा है मल्टीपल पिंगिंग रिक्वेस्ट भेज के हम किस तरह से DoS अटैक कर सकते हैं। और तीसरा है DDoS यानी Distributed Denial of Service किस तरह से काम करता है। तो वन बाय वन तीनों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो चीज़ें हैं आप, मैं दोबारा से आपको बता देता हूँ, सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही हैं, तो आप इनका कोई मिसयूज़ ना करें। एंड डेफिनेटली आप सबसे पहले हम इस चीज़ को देख लेते हैं सिंक फ्लड, मतलब बहुत सारे जो सिंक्रोनाइज पैकेट्स हैं किस तरह से भेजे जाएंगे। तो यहाँ लाइक uh, मैं यूज़ कर रहा हूँ एक टूल का जिसका नाम है do not H T T P flooder. हम इसे एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं यहाँ पे, और एक्सट्रैक्ट करने के बाद हम इसे रन अप करेंगे। यहाँ पे फ्लडर्स आप देख सकते हैं, तो इसमें बहुत सारे जो सिंक फ्लड रिक्वेस्ट हैं वो सेंड हो जाएंगी। तो यहाँ पे आपको थ्रेड अमाउंट लिखना है, थ्रेड अमाउंट जो लिखना चाहो। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें ये कि मल्टीपल जो फ्लड अटैक्स है मतलब किस तरह से करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे एक वेबसाइट का नाम आता है, तो यहाँ पे आप कोई भी वेबसाइट लिख सकते हैं। मैं फ़िलहाल जिस वेबसाइट का नाम यहाँ पे लिख रहा हूँ वो हमारी लोकल होस्ट पे चलने वाली वेबसाइट है जिसे हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, बी वेब। तो ये मैंने कॉपी किया हुआ है। दूसरा, अब हम इसी में देखेंगे पोर्ट नंबर ये जो है 81 पे मैं इसे चला रहा हूँ। थ्रेड्स कितने हैं, तो मैंने मैक्सिमम 50 थ्रेड्स यहाँ सेट कर दिया। और यूज़र प्रॉक्सी लिस्ट, फ्रेंड्स इसके अंदर सबसे अच्छी बात कि प्रॉक्सी खुद ही यूज़ करता है। आपको ऑलरेडी यहाँ पे प्रॉक्सीज हैं, उन्हें ऑलरेडी यूज़ करेगा, आपको अलग से प्रॉक्सी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं थी। उसके बाद आपको क्या करना है, स्टार्ट कर देना है। तो आप देखेंगे कुछ टाइम में ये जो फ्लड है होना वो स्टार्ट हो जाएगा। और H T T P not found इसलिए दिखा रहा है क्योंकि अभी ऑनलाइन नहीं है। तो काफ़ी सारी फ्लड रिक्वेस्ट है यहाँ पे जनरेट होना स्टार्ट हो जाएंगे और धीरे धीरे ये चलता रहेगा। फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक बार क्लिक कर दिया और वेबसाइट ऑटोमेटिकली अनरेस्पॉन्सिव हो गई, काम करना बंद कर दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लगता है। आप कंटिन्यूस कंटिन्यूस जब इस तरह की रिक्वेस्ट भेजते रहेंगे तब एक सर्टेन टाइम पे जाके वो जो वेबसाइट है वो अनरेस्पॉन्सिव होगी, क्योंकि उसके पास बहुत सारी रिक्वेस्ट इकट्ठी हो चुकी होंगी। होप सो ये आपकी समझ में आ चुका होगा कि सिंक सिंक्रोनाइज फ्लड अलग है। फिलहाल हम एच टी टी पी फ्लडर की मदद से ये कर रहे थे, तो हम एच टी टी पी पे काम कर रहे थे। तो आप समझ गए होंगे कि किसी भी वेबसाइट को फ्लड किस तरह से किया जाता है। सेकेंडली फ्रेंड्स, अगर हम जानें तो यहाँ पे टीसीपी जो कनेक्शन है वो किस तरह से काम करता है और हम मल्टीपल रिक्वेस्ट भेज कर किसी भी वेबसाइट को अनरेस्पॉन्सिव कैसे बना सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने एक लोकेशन ले रखी है, मैं इसे हटा देता हूँ यहाँ से। और अब हमें क्या करना है, एक रिक्वेस्ट भेजनी है पिंग। तो फ्रेंड्स अगर नॉर्मली अगर आप रिक्वेस्ट भेजते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट एनी किसी भी वेबसाइट को, तो आपको बताता है कि वहाँ से रेस्पॉन्स किस तरह से मिल रहा है, यानी कि डेटा सेंडिंग रिसीविंग हो रहा है। तो ये मतलब एक तरह से थ्री वे हैंडशेक हो रहा है, तभी आप उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले पा रहे हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि किसी भी वेबसाइट को हम किस तरह से अनरेस्पॉन्सिव बनाए। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मेरी एक जो वेबसाइट है उसी पे हम वर्क कर रहे हैं। तो यहाँ मैंने टाइम लिमिट दे दिया और एक एल कमांड मैं यूज़ कर रहा हूँ और ये रिक्वेस्ट दे दी पैंसठ हज़ार पाँच सौ। तो अगर इतनी सारी रिक्वेस्ट हम इसे भेज देंगे देन ये जो वेबसाइट है वो अनरेस्पॉन्सिव होना स्टार्ट हो जाएगी। ओके, इसमें अभी थोड़ी सी कहीं ना कहीं मिस्टेक्स हैं। Let's let's begin to solve them. Solve कर लेते पहले फ्रेंड्स। तो यहाँ पे थोड़ी सी एक प्रॉब्लम थी लास्ट टाइम जो हम ये साइट यूज़ कर रहे थे, तो यहाँ पे होस्ट वाली प्रॉब्लम आ रही थी। अगर मैं यहाँ पे किसी भी वेबसाइट का नाम लिखूँ, for example I will use any website name X Y Z dot com and after then I am writing T L and जो रिक्वेस्ट है, तो फ्रेंड्स ये आपको जो रिक्वेस्ट है मल्टीपल टाइम्स ट्राई करनी है और जैसे ये रिक्वेस्ट सेंड होना फिनिश हो जाए, पहले एक रिक्वेस्ट जाएगी, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार, और आप इसे लगभग लगभग पाँच से दस बार आप लोग को ये कमांड जो है ट्राई करनी पड़ेगी एक पर्टिकुलर वेबसाइट पे, तभी इसका जो रिजल्ट है वो आपको मिल पाएगा, अदरवाइज नहीं। तो this is called the multiple pinging request भेजकर, मतलब आप इसे कह सकते हैं बहुत सारी पिंग रिक्वेस्ट भेजकर किसी भी वेबसाइट की जो वर्किंग है उस पर फ़र्क डालना, अनरेस्पॉन्सिव वो हो जाएगी। एंड थर्ड एंड फाइनली हम जान रहे हैं कि DoS वाली जो लास्ट टाइम मैंने पहले आपको बताया था DDoS, वो क्या होता है, distributed denial of service attack. तो डिस्ट्रीब्यूटेड में क्या होता है, मल्टीपल कंप्यूटर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, मल्टीपल ज़ोंबी कंप्यूटर्स आप उन्हें बोल सकते हैं, बॉटनेट्स आप उन्हें बोल सकते हैं। तो वो कैसे काम करेगा, तो फ्रेंड ये भी हम DoS की मदद से कर रहे हैं। और यहाँ जो एक दूसरा टूल है जिसका नाम है डेवोसेट, डेवोसेट टूल का मैं इस्तेमाल करने जा रहा हूँ। यहाँ आप देखेंगे इसकी जो फाइल्स है वो पर्ल में लिखी हुई है, डेवोसेट की जो फाइल है वो लिखी हुई है पर्ल में। तो मैं इसे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ यहीं पे। एंड आफ्टर द एक्सट्रैक्शन आपको क्या करना होगा, यहाँ पे जो है मतलब uh, इसकी जो लोकेशन है वो आपको नोटिस करनी है। And I am clicking the copy. Copy करने के बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पे सी डी स्लैश और वो जो एड्रेस आपने कॉपी किया वो कर दीजिए पेस्ट, एंटर मैं कर देता हूँ। उसके बाद उस फाइल का नाम है डेवोसेट डॉट पी एल, एंटर कर देते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे डेवोसेट जो टूल है आप यहाँ पढ़ भी सकते हैं, DDoS attacks via other sites execution tools, यानी DDoS करेगा दूसरी साइट्स के एग्जीक्यूशन टूल्स की मदद से। तो यहाँ आपको साइट का नाम लिखना है, to whom which you want to be attack DDoS। तो एड्रेस मैंने पेस्ट कर दिया है, ओके सॉरी, यहाँ हम अपनी लोकल साइट का एड्रेस पेस्ट कर देते हैं। And okay I am copying this address, मैंने कर लिया है ये कॉपी।
और कॉपी करने के बाद ये एड्रेस मैं कर देता हूँ यहाँ पे पेस्ट, देन एंटर। तो फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ पे अटैकिंग बाय 25 ज़ोंबी सर्वर्स, यानी कि 25 अलग अलग ज़ोंबी सर्वर्स की मदद से ही अटैक करने की कोशिश कर रहा है। Again I am repeating the same things, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक बार आपने अप्लाई किया और वो अटैक एक बार में काम कर जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको मल्टीपल टाइम्स ट्राई करते रहना है, तभी वो जो साइट है वो अनरेस्पॉन्सिव होगी और अपना काम करना बंद करेगी। तो होप सो फ्रेंड्स डॉस वाला जो टॉपिक है आप अच्छी तरह समझ चुके होंगे। आगे की वीडियोज़ में हम जानेंगे कि किस तरह से इस तरह के जो अटैक्स हैं, डॉस जो अटैक है, उन्हें पहचानें और उनसे बचें। फिर मिलते हैं एक अच्छे वीडियो के साथ। Thank you and good bye.